अब बिहार के पूर्व सियम जीतन राम मांजी का विवादित बयान आया है उनका कहना है कि राम भगवान नहीं है वे तो सिर्फ तूलसी दास वो वालमी की रामायन के पात्र है मांजी ने अपने भाषन में कई अन्य ऐसी बाते कहीं जिन से विवाद खड़ा हो सकता है मांजी ने यह बाद गुरुवार को जमूई में अमबेड कर जयनती के मौके पर आयोजित कारेकरम में कही इस कारेकरम में उन्होंने भगवान राम के अस्तित्व पर ही सवाल खड़े कर दिये मांजी ने कहा कि रामायन में अच्छी बातें लिखी हैं इसलिए हम उसे मानते हैं पर राम को नहीं जानते बिहार के पुर्व सियम ने कहा कि पूजा पाठ करने से कोई बड़ा नहीं होता अनुसूचित जाती के लोगों को पूजा पाठ करना बंद कर देना चाहिए जो ब्रामन मांस खाते हैं शराब पीते हैं जूट बोलते हैं उनसे दूर रहना चाहिए उनसे पूजा पाठ नहीं कराना चाहिए हिंदुस्तान अवा मोर्चे के प्रमुख ने यह भी कहा कि आज राम की तरह कोई शबरी के जूटे बेर खाकर दिखाए हमारे घर खाना खाए मांजी ने कहा कि स्वण और उच जाती के लोग भारत के मूल निवासी नहीं है वे बाहरी है यह पाला मौका नहीं है जब मांजी ने राम, स्वण, हिंदु धर्म, ब्रामन, आदी को लेकर ऐसी बाते कहीं हो पहले भी वे कई बार ऐसी बाते कर चुके हैं गतवर्ष दिसंबर में भी ऐसी बाते कहीं थी जिनके बाद बवाल खड़ा हो गया था इसके बाद उन्होंने एक और कदम उठाते हुए पटना में ब्रामन भोज रखा था लेकिन इसकी शर्त यह रखी थी कि जिन ब्रामनों ने जीवन में कभी पाप नहीं किया वे ही इसमें शामिल होंगे इसके बाद NDA वा भाजपा ने उन्हें समझाईश दी थी मांजी 20 मई 2014 से 20 फरवरी 2015 तक बिहार के मुख्यमंत्री भी रहे थे यह पहली बार नहीं है जब मांजी ने इस तरह का बयान दिया हो इससे पहले भी उन्होंने भगवान राम और शराबंदी को लेकर बयान मांजी ने दिया है मांजी की पार्टी हम बिहार में NDA के साथ शामिल है NDA के सबसे बड़ी पार्टी भाजपा है और भाजपा राम के नाम पर लंबे समय सराजनीती करती रही है इससे पहले भी मानजी ने भगवान राम के बारे में कहा था कि वे भगवान राम को नहीं मानते हैं राम एक कालपनिक पुरुष है रामायन में कई अच्छी बाते हैं लेकिन मैं राम को नहीं मानता मूर्तियों की पूजा नहीं करता बलकि प्रकृति की पूजा करता हूँ माता शबरी की पूजा करता हूँ बिहार में शराब बंदी है और इसको लेकर जीतर नाम मांजी ने भी शपत ली थी लेकिन अब मांजी को लग रहा है कि शराब बंदी के नाम पर सबसे ज़्यादा दलित और पिछडी जाती को लोगों को जेल भेजा जा रहा है इसलिए मांजी गुजरात की तर्च पर बिहार में शराब बंदी की मांग कर चुके हैं उन्होंने कहा था कि बिहार में IES IPS भी शराब पीते हैं अगर आपको भी रात को शराब पीना है तो दस बज़े के बाद पीजिए बिहार की राजनीती में अपने बयानों की वज़े से लालू परसाद सबसे चर्चित नेता रहे हैं लेकिन अब जीतन राम मांजी लालू परसाद को भी पीछे छोड़ चले हैं मांजी राजनीती में बयानों की ताकत जानते हैं उन्हें मुख्यमंत्री बनवाया नितीश कुमार ने हटाने में भी नितीश कुमार की भूमिका रही वीडीयो डेस्क अमरुजाला डाट कॉम डाउनलोड करें अमरुजाला आए और पाएं ख़बरें लगातार अगर आप ये वीडियो यूटुब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें